So hello friends, welcome back to another video. आज की वीडियो इतनी कमाल की होने वाली है ना, सर्दियां तो चली रही हैं, सर्दियों में आपको ठंड तो लगेगी, जब ठंड लगेगी तो तापने की ज़रूरत पड़ेगी, गर्म पानी की ज़रूरत पड़ेगी और इसके साथ भी बहुत सारा काम कर सकते हैं। लेकिन मैं आपको बता दूं, आपको चाहिए सौ रुपये में Room हीटर, सौ रुपये में Coocking Heater, सौ रुपये में गर्म पानी करने के लिए, सौ रुपये में हाथ तापने के लिए चाहिए ना, तो यार इससे बढ़िया वीडियो तो आपको कहीं देखने को नहीं मिलेगी। सौ रुपये में हम बताएंगे आपको कैसे आप बना सकते हैं Room हीटर घर के अंदर। और उस सौ रुपये में ना आप इतने सारे काम कर सकते हैं ना, मान लीजिए ऑल इन वन सारे काम कर सकते हैं, कुछ ऐसा काम नहीं बचेगा जो आप नहीं कर सकते हैं। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं, आपको बताते हैं क्या क्या चीज़ चाहिए होगा। आपको एक टिन चाहिए होगा और एक नाइक्रोम वायर चाहिए होगा और आपको एक पीयूपी भी चाहिए होगा। मतलब एक किलो पीयूपी लेना ना, किसी भी पेंट की दुकान पे मिल जाएगी, वहां से ले लेना। और जो भी चीज़ चाहिए होगी वो मैं आपको आगे वीडियो में बताता रहूंगा, ठीक है। चलिए तो दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं।
सबसे पहले आपके लिए एक टिन चाहिए होगा और टिन का हम ये वाला जो आप नॉर्मली तेल का पीपा होता है उसे बोलते हैं हम, तो इसका ऊपर वाला हिस्सा काट लेना है और छोटा वाला लेना है आपको, ठीक है, छोटा वाला लेना है इस और इसको काट लेना है, इसको साइज कर लेना है अकॉर्डिंग टू आप जैसा हम हीटर चाहते हैं उसके अकॉर्डिंग हमें बनाना है, तो उसके लिए हमें काटना होगा, ठीक है। सोलह सेंटीमीटर का इसकी जो है हमारी जो लेंथ है वो कर लेनी है और इसको काट लेना है और इसके किनारों को हमें मोड़ लेना है, जिससे कि जैसे कि दूसरे साइड में नीचे की तली की साइड में था कि इसमें जो धार थी वो धार ख़त्म करनी है, तो इसलिए इसे हम मोड़ लेंगे, है ना, किनारों की साइड से, जिससे कि किनारे हमें हाथ वगैरह में नहीं लगे और हम सुरक्षित रह सकें, अपने आप में सुरक्षित रह सकें और कोई भी इसको उठाता है, कोई भी इसको छूता है तो उसके हाथ पैरों में ये ना लगे। तो इस तरह से मोड़ लेंगे तो इस तरह से आपका दोनों साइड से ये कवर हो जाएगा। इसके बाद आपको जो करना है, एक नाइक्रोम वायर का आपको लेना है। नाइक्रोम वायर के लिए आप चार सौ वाट की एक रॉड आती है, वो तीस रुपये की मिल जाती है, बीस से तीस रुपये की आप ले सकते हैं किसी भी इलेक्ट्रिक शॉप से। और इसमें जो नाइक्रोम वायर है उसको निकाल लेना है, ठीक है, ये हीटर में लगती है नॉर्मली, ठीक है, इसको ले लेना है। इसको लेने के बाद आपको क्या करना है, इसको आपको फिट करना होगा इसमें। और इसमें फिट करने के लिए आपको चाहिए क्या होगा, उस चीज़ को तो समझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। इसमें फिट करने के लिए आपको एक इसमें ये भी चाहिए होगा, चीनी मिट्टी का हीटर कनेक्टर भी चाहिए होगा। तो चीनी मिट्टी का हीटर कनेक्टर इसलिए क्योंकि इसमें करंट पास ना हो। और एक पीयूपी भी चाहिए होगी, जैसे कि मैंने स्टार्टिंग में वीडियो में बताया था, एक पीयूपी एक किलो की ले लेंगे आप, वो आपको मिल जाएगी दस रुपये की एक किलो पीयूपी। तो ठीक है, इसे ना पीयूपी को कवर करेंगे। पीयूपी को कवर करने के लिए एक पिन्नी में आपने पैक कर लिया एक साइड को और इसे पीयूपी से कवर करने वाले हैं। तो आपको कुछ नहीं करना है, इस पीयूपी को घोल लेना है किसी भी आपको डिब्बे में, एक मग्गे में या फिर किसी चीज़ में, और इसमें से थोड़ा सा बचा ज़रूर लेना है आपको, बचा लेंगे तो आपको आगे काम में आएगा। आगे कैसे काम में आएगा, ठीक है, एक किलो ही काफ़ी है। इसको कर लेना है, इसको घोल लेना है, बिल्कुल रबड़ी की तरह मिक्स कर लेना है।
मिक्स करने के बाद आपको क्या करना होगा, इसमें डाल देना है। जैसे कि इसमें डालेंगे तो ये ऑटोमेटिकली लेवल हो जाएगी, ठीक है, बराबर हो जाएगी। और पाँच दस मिनट बाद रुकेंगे आप तो ये जम जाएगी, लेकिन सूखेगी पूरी तरीके से नहीं। सूखने के लिए इसको एक घंटा नहीं होता, तो ये पूरी तरह से सेट हो चुकी है। हमने दस पंद्रह मिनट वेट किया और इसके बाद इसकी पन्नी को हटाएंगे और इसमें जो शेप देना चाहें हम वो शेप दे सकते हैं। फिलहाल तो इसे हम दो सेंटीमीटर जो है, सॉरी एक सेंटीमीटर इसको हम इसको गहरा कर लेंगे, ठीक है, अपनी आकार की शेप देने के लिए। तो इसे एक सेंटीमीटर पहले हम बराबर कर लेते हैं, ठीक है। तो ये कर लिया हमने इसको एक सेंटीमीटर बराबर, ठीक है, थोड़ा गहरा गड्ढा कर लिया, यानी कि इसके बाद इसमें हम जो शेप देना चाहें ना वो दे लेंगे। ध्यान रखिएगा शेप देने के लिए आपको ज़्यादा वेट नहीं करना है, सिर्फ आधे घंटे के अंदर अंदर कर लेना है। एक घंटे के अंदर अंदर भी कर सकते हैं, लेकिन जितनी जल्दी कर लेंगे उतना ही अच्छा है। तो ये हमने शेप दे ली है इसमें अपने हीटर के लिए, जिसमें कि नाइक्रोम वायर लगेगा। और जो हमारा ये कनेक्टर है इसको भी कनेक्ट करने के लिए हमें लगाना पड़ेगा, तो इसके लिए भी कटिंग करनी पड़ेगी, ठीक है। ये हमने होल करा है और ये होल जो कराया है ना इसलिए कराया है क्योंकि नाइक्रोम वायर का कनेक्टर जो होगा वो यहीं लगने वाला है। और यहाँ लगने के लिए हमें दो छेद करने पड़ेंगे क्योंकि नाइक्रोम वायर के दोनों निगेटिव और पॉजिटिव दोनों ही इसमें कनेक्टर लगेंगे। और इसको हमने साइज़ को टिन को काटना पड़ेगा। टिन को पहले हम काट लेते हैं, ठीक है। टिन को काटने के लिए आप किसी भी सूजा या फिर कोई कटर का इस्तेमाल कर सकते हैं, ठीक है। तो फिलहाल इसको हम पहले कर लेते हैं और इसके लिए आपको यही चार इंच, ओ सॉरी, चार एम एम वाले आप पेच कस दीजिए। और चार एम एम वाले पेच जो हम चारों साइड में कट कसेंगे, जिससे कि हमारी जो है पीओपी का जो है सेट बड़ी तरीके से हो जाएगी, क्योंकि ये काम आपको आधे घंटे के अंदर ही करना है, क्योंकि ज़्यादा देर में करेंगे तो फिलहाल हम इसको बराबर बराबर दूरी पर निशान लगा लेते हैं, जिससे कि हम छेद कर लेंगे और जिससे कि जो पेच कसेंगे हम, ठीक है, कुछ नहीं, दो दो सेंटीमीटर की दूरी पर लगा लीजिए आप इन सभी को, और इसमें सारे पेच कस देंगे हम, जिससे कि प्यूपी जो है सेट हो जाएगी, क्योंकि वरना तो प्यूपी बिल्कुल फ्री है इस टाइम, तो निकल जाएगी। पीछे को हमने थोड़ा सा इसमें घुसा या झटका दे दिया तो पेच हो जाएंगे, तो पेच के साथ जो सेट हो जाएगी बढ़िया तरीके से, और जब सेट हो जाएगी तो कहीं से कहीं जाने वाली नहीं है, ठीक है। और इसमें हमने कुछ छेद भी करे हैं, है ना, दो साइड में छेद करें आर पार के लिए। और इसमें जो हमने लोहे का तार बताया था आपको, लोहे का तार इसमें डाल देंगे, जिससे कि हम इसके ऊपर कुछ रखना चाहें और सेफ्टी के लिए भी हमारा वो कर, आ, काम करेगा। और ये हमने देखो चीनी मिट्टी का कनेक्टर जो है इसको सेट कर लिया। आप लोहे का तार ले सकते हैं, है ना, इसके लिए, या फिर जो साइकिल की ताने नहीं होती हैं उनको ले सकते हैं इसकी सपोर्ट के लिए, सुरक्षा के लिए, है ना, सेफ्टी के लिए। या फिर आप जैसे कि हीटर होता है ना, उस पर खाना बनाते हैं तो उसके लिए वो हैवी होना चाहिए, थोड़ा मोटा वायर होना चाहिए ना, मोटा तार होगा तो सही रहेगा, या फिर कोई पुराना वगैरह तार होगा तो उसका भी यूज़ कर सकते हैं। फ़िलहाल हमने जो लिया है वो ले लिया है। इसके बाद आपको हैंडल के लिए भी चाहिए होगा, इसमें हैंडल तो होना ज़रूरी है, है ना। और करंट की ना इसमें इसकी सेफ्टी का तो ध्यान हमने पूरा पूरा रखा है, है ना।
इसलिए इसमें पीओपी का भी हमने यूज़ कर लिया है। बाकी इसमें दो हैंडल के लिए हमें तार की आवश्यकता पड़ी होगी, है ना। तो तार आपको मोटा तार चाहिए, या फिर आप साइकिल में जो तार तान लगती है ना लोहे की, तो उस तान का भी आप यूज़ कर सकते हैं इसका हैंडल बनाने के लिए। और हैंडल का छेद करने के लिए कम से कम इतना तो मोटा तार होना ही चाहिए हैंडल के लिए कि आप अच्छे से पकड़ सकें। हाँ, ज़्यादा वजन तो नहीं होगा इसमें। तो उस तार को आपको मोटा तार लेना है, कम से कम पाँच एम एम का होना चाहिए। और इसको दोनों हैंडल को आपको बराबर साइज़ में काट लेना है, ठीक है। और इस तरह से आपको मोड़ लेना है, है ना, स्क्वायर शेप में मोड़ना है, ठीक है। और इसको आराम से अंदर पैक कीजिए। इसके बाद इसमें जो आपको बढ़िया तरीके से फिक्स करने के लिए आपको तो कुछ नहीं चाहिए, और इसको हम पीओपी जो हमारे पास बची थी उसको कर लेंगे। बाकी जो हमारा नाइक्रोम वायर है इसको हम पहले लगा लेते हैं। इसको हम थोड़ा सा खींच लेंगे और इसको पेच जो है, दो पेच जो है, दोनों पेच दोनों साइड में लग जाएंगे और इसको थोड़ा सा खींच लेंगे इस तरह से। और खींचने के बाद इसको ना पूरा इस तरह से एडजस्ट करेंगे कि पूरे में हो जाए, ठीक है। जब ये जलेगा ना बहुत अच्छा लगेगा आपको भी। और बाकी जो हमारा जो है जो रोड जो है ना, ये इन रोडों को हम आर पार लगा देंगे सेफ्टी के लिए, जिससे कि हाथ वाथ ना लगे। बाकी जो हमारा चीनी मिट्टी का ये कनेक्टर था, इसको फिक्स करने के लिए हमने एम सील का उपयोग करने वाले हैं। तो एम सील हम अंदर से बाहर से दोनों साइड से लगा देंगे, जिससे कि क्योंकि इसमें पीओपी तो नहीं रुकने वाली, इसमें एम सील रुकेगी, जिससे कि एम सील से मजबूत हो जाएगा। और अंदर बाहर दोनों साइड से लगा लेंगे बढ़िया तरीके से मजबूती के साथ, क्योंकि हम सेफ्टी के साथ साथ मजबूती का भी ध्यान रख ही रहे हैं इसमें। और जितना ज़्यादा सेफ्टी रखेंगे उतने ज़्यादा हमें अच्छा रहेगा। और इन दो वाशर वाशर लेने हैं, और जो नाइक्रोम वायर हमारा लगा हुआ है तो इस इस नट लगा देंगे। चार नट क्यों लिए हैं हमने, क्योंकि दो नट तो हम पहले अलग अलग लगा लेंगे। इसके बाद इसके कनेक्शन के लिए हमें एक लोहे का तार चाहिए होगा, है ना, कोई भी आपके पास पिन हो, है ना। बाकी ये हमारे पास जो पहले से पड़ी थी तो इसका यूज़ पहले कभी नहीं आया था, तो आज आ गया। तो वैसे तो दो निकलती हैं किसी एलिमेंट में, लेकिन हमारे पास ये एक थे, एक रखी है, तो एक का यूज़ हमने कर लिया कट करके, और ऊपर से दूसरा नट कस लिया और इसे थोड़ा सा टाइट कर लेंगे प्लास की सहायता से। जो टाइट हो जाएगा तो लूजिंग नहीं रहेगी और स्पार्किंग नहीं होगी। स्पार्किंग तो होनी भी नहीं चाहिए, है ना। अंदर हम हाथ नहीं डालेंगे, इसलिए अंदर हम इसमें ज़्यादा कुछ नहीं करने वाले अपनी कारस्तानी, ठीक है। ये हो गया। इसको पक्का करने के लिए वही पीपी वाला मटेरियल, तो इसको हमने पक्का कर लिया और ये वैसे ही पाँच से दस मिनट में सूख जाता है, है ना। ज़्यादा टाइम लगेंगे, एक डेढ़ घंटा, तो बिल्कुल सेट हो जाएगा। और इन तार को जो हमने सेफ्टी के लिए लगाया था, इस तार का बड़ा ही यूज़ है। इस तार को हम क्या करेंगे, इस तरह से पोलेंगे, ठीक है। इस तरह से करने के लिए इसको भी फिक्स करेंगे। इसको फिक्स करने के लिए भी हम एम सी एल का प्रयोग करने वाले हैं, तो जिससे कि ये बड़ी तरीके से लग जाए। थोड़ा थोड़ा अपना बाहर निकाला है, तो इस हिसाब से आपको साइज़ काटना है, ठीक है। अट्ठारह सेंटीमीटर काटेंगे, एक एक सेंटीमीटर दोनों तरफ निकाल लेंगे तब भी कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन उन सत्रह का ही काटें तो सही है आपका, सोलह आपका पीपा है, यानी का ये कनस्तर है। तो इसके बाद आप एम को इस तरह से आपको लगा लेना है, जिससे कि दिखने में भी सुंदर लगेगा और बढ़िया हो जाएगा, ठीक है। तो फाइनली ये तो हमारा तैयार हो गया, बस इसमें मेन कनेक्शन रह गया है, लेकिन मेन कनेक्शन से पहले हम इसमें पेंट कर लेते हैं। और जो पेंट करके सिल्वर कलर का पेंट कर लिया है और देखिए कितना सुंदर लग रहा है हमारा कम्प्लीटली ये हमारा हो चुका है। अब इसमें फाइनली मेन जो रह गया हमारा मेन कनेक्शन वायर रहा, तो वायर जो लेनी है आपकी थोड़ा सा हैवी लेनी है, क्योंकि आपका इसमें चलने वाला है थोड़ा सा लोड, ठीक है। और इस लोड के द्वारा आप नॉर्मली घर की बिजली से चला सकते हैं इसको, कहीं आपको ज़्यादा ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो नॉर्मली इसको हम करते हैं प्लग इन, और प्लग इन करने के बाद जैसे ही इसको ऑन करेंगे तो देखिए कितना अच्छा लगेगा। ये ऑन हो चुका है और देखिए रेड रेड कलर का हमारा नाइक्रोम वायर होने लगा है, तो इसलिए हमने लाइट ऑफ कर दी है जिससे कि क्लियरली दिखाई दे हमें। तो क्लियरली आपको दिखाई दे ही रहा होगा कि इसमें बिल्कुल हीटिंग के लिए बिल्कुल क्लियर हो गया, जिससे आप ताप सकते हैं, जैसे कि हम लोग ताप रहे हैं, आप भी तापिए, मज़ा आएगा, बहुत मज़ा आएगा। इसके बाद हम पानी को गर्म करके देखें तो पानी को गर्म कर लेंगे। इसके बाद हम आपको दूध गर्म करके भी दिखाने वाले हैं दोस्तों। तो पानी को गर्म कर लेते हैं। पानी का टेम्परेचर नापने के लिए हमने टेम्परेचर मीटर ले लिया है और देखिए टेम्परेचर मीटर में इसका टेम्परेचर देखें तो इस टाइम बीस इक्कीस डिग्री सी है, ठीक है। इसके बाद देखिए धीरे धीरे इसका टेम्परेचर बढ़ता जाएगा, तो टेम्परेचर बढ़ेगा तो जाहिर सी बात है आप समझ सकते हैं कि पानी में उबाल आएगा, पानी गर्म होगा। तो वही जैसा हमने स्टार्टिंग में बताया था, हाथ भी ताप सकते हैं, तो हाथ भी हम ताप रहे हैं और पानी भी हमारा गर्म हो रहा है। टू इन वन काम हो रहा है इस टाइम। बाकी आप इसमें खाना भी पका सकते हैं, दूध भी गर्म कर सकते हैं। थोड़ा गर्म हो गया तो टेम्परेचर बढ़ गया है, देखिए, है ना, धीरे धीरे टेम्परेचर बढ़ता जा रहा है। और जब बढ़ जाएगा सौ डिग्री सी हो जाएगा तो आपका पानी उबल जाएगा, उबल जाएगा तो मज़ा आ जाएगा, ठीक है। इस तरह से आप इसमें पानी गर्म कर सकते हैं, जो कि आपका जैसे वाटर हीटर होता है वही काम कर रहा है इस टाइम ये, और आपका तापने का काम तो कर ही रहा है, ठीक है। उम्मीद करते हैं आपको हमारा ये वीडियो तो पसंद आ ही रहा होगा। पसंद आ रहा है तो एक बार आप लाइक ज़रूर कर देना, दोस्तों के साथ शेयर भी कर लेना। और ये दूध भी हमारा गर्म हो चुका है दोस्तों। आपको अच्छा लगा होगा ना, अच्छा लगा तो यार एक बार कमेंट ज़रूर करना और बताना हमें कैसा लगा आपको ये वीडियो, शेयर ज़रूर कर देना।
सो फ्रेंड उम्मीद करते हैं आपको हमारा ये वीडियो तो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर लीजिए, साथ ही पहली बार देख रहे हैं चैनल को तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए और बेल आइकन को जरूर दबा लीजिए, जिससे कि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन तो आपको मिलेगा ही मिलेगा और साथ ही हमारा प्यार और आपका आशीर्वाद हमें मिलता रहे, यही तो चाहिए हमें, और कुछ नहीं चाहिए, बस हम इसी में खुश हैं।